अम्रित काल का ये पहला बजेट विक्सीट भारत के विराट संकल को पूरा करने के लिए एक मजबूत नीव का निर्मान करेगा ये बजेट वन्चितों को वरियता देता है ये बजेट आज की एस्पिरेशनल सुसाइटी गाउं गरीब किसान मद्दिमवर सभी के सपनों को पूरा करेगा मैं वित्नमंत्री निर्मला जी और उनकी टीम को इस अईतियासिक बजेट के लिए बधाई देता हूं साथियों परंपरागर्त रूप से अपने हाथ से औजारों और टूल्स से कड़ी महनत कर कुछ न कुछ सुरुजन करने वाले करोडों विश्व कर्मा इस देश के निर्माता है लोहार, सुनार, कुमार, सुथार, मुर्तिकार, कारिगार, मिस्ति, अंगिनित लोगों की बहुत बहुत लंबी लिष्ट है इन सभी विश्व कर्माओं की महनत और सुजन को देश इस बजेट में पहली बार अनेक पोथसाहन योजना लेकर के आया है ऐसे लोगों के लिए ट्रेनिंग, टेक्नलोजी, क्रेडिट और मार्केट सपोर्ट की व्यवस्ता की गई है पीएम विश्व कर्मा काउशल सम्मान यानि पीएम विकास करोडों विश्व कर्माओं के जीवन में बहुत बड़ा बढलाव लाएगा साथियों, शहरी महलाओं से लेकर गाउं में रहने वाईली महलाएगों कारवार, रोजगार में व्यवस्त महलाएगों या गरकाम में व्यवस्त महलाएगों उनके जीवन को आसान बनाने के लिए, बीते वर्षों में, सरकार ने अनेक विद कदम उठाए हैं जल जीवन मिशन हो, जुला योजना हो, पियम आवाद योजना हो, ऐसे अनेक कदम इन सब को बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे बढ़ाया जाएगा, उसके साथ साथ महलाएगों सेलफ हेल गुरूप एक बहुत बड़ा सामर्तवान छेत्र, आज भारत में बहुत बड़ी जगा अपने हाफ एक्वाइर कर चुका है उनको अगर थोड़ा सा बल मिल जाए तो मिरेकल कर सकते हैं और इसलिए विमेन सेलफ हेल गुरूप उनके सर्वांगिन की विकास के लिए नई पहल इस बजेट में एक नया आयाम जोड़ेगी महलाओं के लिए एक विशेस बचत योजना भी शुरू की जा रही है कि विशेस बचत योजना सामान ये परिवार की गुरूइने मापाव बेहनों को बहुत बड़ी ताकत देने वाली है ये बजेट सहकारिता को ग्रामीन अर्थिववस्ता के विकास की दूरी बनाएगा सरकार ने कोपरेटिव सेक्टर में दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना बनाई है स्टोरेज कैपेसिटिव बजेट में नए प्राइमरी कोपरेटिव बनाने के लिए एक महत्वकांची योजना का भी ऐलाम हुआ है इससे खेती के साथ साथ दूद और मचली उत्पादन के खेतर का विस्तार होगा किसानों और शुपालतों और मचारों को अपने उत्पाद की बहतर कीमत मिलेगी साथ यो अब हमें डिजिटल पेमेंट्स की सबलता को एग्रिकल्चर सेक्टर में दोहराना है इसलिए इस बजेट में हम डिजिटल एग्रिकल्चर इंट्रास सेक्टर के एक बहुत बड़ी योजना लेकर आए हैं आज दुनिया इंट्रनेशनल मिलेट येर मना रही है भारत में मिलेट्स के अनेक प्रकार है अनेक नाम है आज जब मिलेट्स गर गर में पहुंच रहा है पुरी दुनिया में पप्लर हो रहा है तो उसका सरवादिक लाव भारत के छोटे किसानों के नसीब में है और इसलिए अवशक है नए तरीके उसको आगे ले जाए जाए इसकी एक नई पहचान विशेश पहचान अवशक है इसलिए अब इस सुपरफूर को स्री अन्न की नई पहचान दी गई है उसके प्रोचान के लिए भी अनेक भी दियोजनाएं बनाए गई है श्री अन्न को दी गई प्राफिक्ता से देश के छोटे किसादों हमारे आधिवाजी भाईवें जो किसानी कर पहे हैं उनको आर्थिक संबल मिलेगा और देश वाचियों को एक स्वस्त जीवन मिलेगा साथियों ये बजेट सस्टेनेबल फीचर के लिए ग्रीन ग्रोथ, ग्रीन एकोनोमी, ग्रीन एनर्जी, ग्रीन इंफ्रासेक्टर और ग्रीन जॉब्स को एक अभूत पुर्व विस्तार देगा बजेट में हमने टेक्नोलोजी और न्यू एकोनोमी पर बहुत अधिक बल दिया है एस्पिरेश्टल भारत, आज, रोड, रेल, मेट्रो, पॉर्ट, वोटरवेज, हर खेत्र में आधूनिक इंफ्रासेक्टर चाहता है नेक्स जनरेसें इंफ्रासेक्टर चाहिए, 2014 की तुलना में इंफ्रासेक्टर में निवेश्ट पर 400 परशन से जादा के वृद्धी के गई है इस बार इंफ्रासेक्टर पर 10 लाग करोड रुप्ये का अभूत्परव इंवेस्टमेंट भारत के विकास को नई उर्जा और तेज गती देगा ये निवेश्ट युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर परदा करेगा एक बहुत बड़ी आबादी को आएके नए आउसर अप्लब्द कराएगा इस बजेट में इस अब बिजिनेस के साथ साथ हमारे उद्योगों के लिए क्रेडिट सपोर्ट और रिफॉर्म्स के अभियान को आगे बढाया गया है MSM के लिए दो लाग करोर रुप्य के अतिरित रण की गारंटी की व्यवस्था की गई है अब प्रिजम्टिव टेस्ट की लीमिट बढ़ने से MSM को ग्रोग करने में मदद मिलेगी बड़ी कंपनिया द्वारा MSM इसको समय पर पेमेंट मिले इसके लिए नई व्यवस्था बनाई यही है साथियों बहुत तेजी से बदलते भारत में मद्यमवर्द विकास हो या व्यवस्था हो साहस हो या संकल्प लेने का सामर्थ हो जीवन के हरक्षेत्र में आज भारत का मद्यमवर्द एक प्रभुख धारा बना हुआ है संब्रूद और विक्सित भारत के सपनों को पूरा करने के लिए मद्यमवर्द एक बहुत बड़ी ताकत है जैसे भारत की युवा शक्ति ये भारत का विशे सामर्थ है वैसे ही बढ़ता हुआ भारत का मद्यमवर्द भी एक बहुत बड़ी शक्त भी है मद्यमवर्द को सञक्त बनाने के लिए हमारी सरकार ने बीटे बर्षों में अने को निरने लिए और ईस ओफ लिविंग को सुनिश्चित किया है हमने टेक्स रेट को कम किया है साथ ही प्रोसेस को सिंप्लिपाइ, ट्रांस्परण, और फास्प किया है हमेशा मद्यमबर के साथ खड़ी रहने वाली हमारी सरकार ने मद्यमबर कोट टैक्स में बड़ी राहत दी है इस सर्वस पर्ची और विक्षित भार्ट के निर्मार को गती देने वाले बजेट के लिए मैं फिर एक बाद निर्मला जी और उनकी पुरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और देश वासियों को भी बहुत बढ़ाई के साथ साथ मैं आवान करता हूँ आईए अब नया बजेट आपके सामने है नए संकल को लेकर के चल पड़े 2047 में समरुद भारत समर्थ भारत हर प्रकार से संपन्द भारत हम बना के रहेंगे आईए इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं बहुत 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 धन्यवाद